नमस्कार, आइए सुनते हैं Pravrajika Mokshaprana Mataji के सार गर्भित पत्रों की श्रृंखला की अगली कड़ी। माताजी लिख रही हैं, श्री श्री रामकृष्ण शरणम, परम कल्याणिया, बीच बीच में तुम मुझसे पत्र की आशा करती हो। हंसती हूँ, क्या लिखूं मैं तुम्हें? देरी से पत्र लिखती हूँ क्योंकि लिखने की विषय वस्तु नहीं ढूंढ पाती। जो हो, इच्छा तो मात्र एक पत्र की है, यह तो कोई भी व्यक्ति पूर्ण कर सकता है। मैं क्यों? सोचते सोचते मैं की गहराई ढूंढ नहीं पाती, जबकि श्रीमुख की वेदवाणी मैं मेरा सोच में ही तो सब अटकता है। जब ध्यान का अंतिम चरण तो उस मैं पर ठहर जाता है, ध्यानस्थ होने का अंत उस मैं रूपी ढेर पर अटकता है। जप यदि बहुत अच्छा होता है तो मन को कुछ कुछ पकड़ा जा सकता है। हालांकि ऐसा सभी दिन नहीं होता। जिस दिन होता है मन उस दिन आनंद में रहता है, नहीं तो यथा पूर्वम तथा परम चलते रहना है। कितने दिनों में माँ की कृपा होगी, माँ के साथ प्रेम और गहरा होगा। माँ के सिवाय और कुछ नहीं चाहूंगी, प्रेम भी नहीं करूंगी, तभी तो कुछ होगा। तुम तो यह सब जानती हो, फिर भी लिख रही हूँ। चर्चा करते करते अर्थ परिस्फुटित होता है। अचानक एक दिन आलोक दिखाई पड़ता है, उसके बाद वह आलोक क्रमशः रास्ता दिखाता है। हमारे जीवन में तो यह सब चाहिए ही चाहिए। माँ को छोड़कर क्या हमारा जीवन चलेगा? कम उम्र में कामकाज में एक प्रकार से सब कुछ भूलकर रहा जा सकता है, अर्थात नहीं पाने के कष्ट को दबाकर रखा जा सकता है। परंतु उम्र जैसे जैसे बढ़ती है कष्ट भी बढ़ता रहता है, क्योंकि मन का अभाव बोध भी बढ़ता रहता है। यह किसी को समझाया नहीं जा सकता। आज यहीं तक, बाद में फिर देखा जाएगा। श्री श्री माँ कल्याण करें। इति शुभानुध्यायिनी मोक्ष प्राणा। आशा है आज का यह पत्र भी आपको अच्छा लगा होगा और आपने इससे कुछ ना कुछ प्रेरणा अवश्य पाई होगी। मिलते हैं फिर, तब तक देखते रहिए devakshar. आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।